Hey guys, what's up? Bitcoin overall crypto market, in fact सारी फाइनेंशियल मार्केट्स के लिए आज का दिन बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है, बिकॉज आज शाम 6 बजे यूएस का सीपीआई डेटा या फिर आप बोल सकते हो इन्फ्लेशन डेटा रिलीज होने वाला है। अब जब भी ये यूएस सीपीआई डेटा या फिर इन्फ्लेशन डेटा रिलीज होता है, इसका रिजल्ट आता है, उस टाइम पे हमें crypto में, bitcoin में, स्टॉक मार्केट में, फाइनेंशियल मार्केट्स में बहुत ज्यादा वॉलेटिलिटी देखने मिलती है। इसका मतलब बहुत ज्यादा पंप डंप देखने मिलता है। ये कैसे पता चलेगा कि मार्केट में पंप देखने मिलेगा या फिर एक डंप देखने मिलेगा, उसके बारे में आज के वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि क्या रिजल्ट आना चाहिए आज शाम 6 बजे जिससे मार्केट में एक पंप देखने मिले, या फिर क्या रिजल्ट आना चाहिए जिससे मार्केट में एक डंप देखने मिले। हमारे लिए ट्रेड लेने के लिए एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी आज के दिन मिल सकती है। वन बाय वन सारी चीजें एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर हर रोज यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता हूँ, नॉलेज शेयर करता हूँ, अगर आपको पसंद आती है, समझ में आता है, नॉलेज मिलती है, कुछ ना कुछ प्रॉफिट होता है, डेफिनेटली वीडियो को एक लाइक कीजिए, मेरा मोटिवेशन बढ़ता है। अगर आप नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। वन बाय वन डिटेल्स को कवर करते हैं। दोस्तों जैसे मेरे स्क्रीन पे आप देख पा रहे हो आज का दिन, आज का दिन मतलब यहाँ पे आप देख सकते हो अगस्त की 10 तारीख, राइट। आज के दिन यहाँ पे यूएस का सीपीआई डेटा या फिर आप बोल सकते हो इन्फ्लेशन डेटा लिख के दिखा दे, यूएस सीपीआई डेटा। सीपीआई इसका मतलब क्या होता है? Inflation data. अब इन्फ्लेशन का मतलब क्या होता है? इन्फ्लेशन मतलब महंगाई। अभी आपको यहाँ पे सारी चीजें in a very simple words explain करने की ट्राई करूंगा, लेकिन ये कब आने वाला है? आज शाम 6 पीएम, राइट, इंडियन टाइम के अकॉर्डिंग। अब यहाँ पे मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूं। सबसे पहले इन्फ्लेशन जो लिखा हुआ है, अगर हिंदी में बताऊं, इन्फ्लेशन मतलब महंगाई। महंगाई आप समझ सकते हो। अब अगर आप सिंपल चीज समझो, अगर महंगाई बढ़ती है, महंगाई बढ़ती है तो क्या होगा? लोगों को अपना पैसा ज्यादा यूज करना पड़ेगा, लोगों के पास कम पैसा बचेगा। कम पैसा बचेगा तो क्या होगा? वो लोग या तो इन्वेस्ट नहीं करेंगे या फिर कम इन्वेस्ट करेंगे, या फिर जो इन्वेस्ट किया हुआ है बिकॉज महंगाई बढ़ गई तो वो पैसा भी इन्वेस्टमेंट से निकाल लेंगे। मतलब सबसे पहले कहां से निकालेंगे? bitcoin है, crypto है, बिकॉज वो वॉलेटाइल मार्केट्स है, राइट। वैसा तो नहीं है कि भाई कोई जमीन बेच देंगे, वैसा तो नहीं है कि अपना सोना बेच देंगे। सबसे पहले वॉलेटाइल मार्केट से पैसा निकलता है, तो जिससे क्या होता है, जिससे मार्केट में एक डंप देखने में। अगर महंगाई कम होती है, कम होती है तो क्या होगा? लोगों के पास पैसा बचेगा, क्योंकि खर्चा कम हो रहा है, खर्चा कम हो रहा है, पैसा बच रहा है, क्या होगा? सोचेंगे कहीं इन्वेस्ट करते हैं। इन्वेस्ट कहां करेंगे? bitcoin crypto मार्केट में, स्टॉक मार्केट में, राइट। तो जिससे क्या देखने मिल सकता है, जिससे प्राइस में पंप देखने मिल सकता है। आई होप यहाँ पे बहुत सिंपल एक्सप्लेनेशन, ये सारे जो सीपीआई वगैरह होता है बहुत कॉम्प्लेक्स चीजें होती है, लेकिन हम लोग investors हैं, राइट, हम लोग नॉर्मल investors हैं, हम वैसा नहीं है कि कोई, कोई बहुत बड़ा बिजनेस कर रहे हैं।
तो हमें यहाँ पे चीजें सिंप्लीफाइड मैनर में समझ में आनी चाहिए, जो मैं यहाँ पे मैक्सिमम ट्राई करता हूं कि आपके साथ in a very simple words आपके साथ शेयर करूं। तो आपको समझ में आ गया क्या, अगर यहाँ पे यूएस सीपीआई मैं आपको बता देता हूं और यहाँ पे प्राइस, राइट, तो क्या हो सकता है, अगर सीपीआई इन्फ्लेशन ज्यादा, महंगाई ज्यादा है तो क्या होगा, पैसा नहीं बचेगा, पैसा नहीं बचेगा, investment निकाल लेंगे या फिर investment नहीं करेंगे। प्राइस में क्या होगा, price of bitcoin, right, price में क्या होगा, प्राइस में डंप देखने मिलेगा। दूसरी चीज, अगर सीपीआई कम आता है, लेस देन एक्सपेक्टेशन, एक्सपेक्टेशन क्या है वो भी आपको बताऊंगा, अगर कम आता है तो क्या होगा, पैसा बचेगा, पैसा बचेगा, कहीं इन्वेस्ट करने का सोचेंगे, इन्वेस्ट करेंगे तो क्या होगा, यहां पे मार्केट में एक पंप देखने मिल सकता है। अब यहां पे देखने वाली चीज क्या है, आप मेरे स्क्रीन पे देख सकते हो। इस बार आज शाम 6 बजे जो इन्फ्लेशन डेटा आने वाला है उसका एक्सपेक्टेशन क्या है, उसका एक्सपेक्टेशन है 3.3%। लोग ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि भाई तीन, 3.3% इन्फ्लेशन बढ़ेगा। अब यहां पे तीन चीजें हो सकती है। कौन सी तीन चीजें, चीजें हो सकती है? सबसे पहली चीज, अगर इन्फ्लेशन हमारा जो एक्सपेक्टेशन है उतना ही बढ़ता है, मतलब यहां पे 3.3% ही बढ़ता है, तब क्या होगा, मार्केट में कोई भी खास मूवमेंट देखने नहीं मिलेगा, राइट, नो मूवमेंट। दूसरी चीज, दूसरी चीज क्या हो सकती है कि भाई इन्फ्लेशन ज्यादा है, इन्फ्लेशन इज ग्रेटर देन 3.3%, इसका मतलब क्या है, 3.4 आ सकता है, 3.5 आ सकता है, 3.6 आ सकता है। इन्फ्लेशन ज्यादा आया, पैसा नहीं बचेगा, क्या होगा, मार्केट में यहां पे एक डंप देखने मिल सकता है। तीसरी चीज, तीसरी चीज क्या हो, इन्फ्लेशन इज लेस देन 3.3%, क्या होगा, यहां पे कम आया, लेस देन एक्सपेक्टेशन, पैसा बचेगा, पैसा बचेगा, इन्वेस्ट करेंगे, इन्वेस्ट करेंगे, क्या होगा, प्राइस में यहां पे पंप। अगर इन्फ्लेशन यहां पे 3.0, 3.1, 3.2 के आसपास यहां पे देखने मिलता है। तीनों कॉन्सेप्ट आई होप यहां पे आपको समझ में, बहुत सिंपल एक्सप्लेनेशन मैंने आपके साथ शेयर किया है। अब आप लोग ये समझना चाहते होंगे कि भाई bitcoin में किस हिसाब, प्राइस किस हिसाब से मूव करेगा, राइट। तो अब हम लोग देख लेते हैं चार्ट bitcoin का, जिससे आपको और भी चीजें समझ में आने लगे। तो दोस्तों अब मेरे स्क्रीन पे जो आप चार्ट देख रहे हो, this is the chart of bitcoin, this is in a daily time frame. अब हमें क्या समझना है, मैंने तीन कंडीशंस आपको बताई, वही तीन कंडीशंस के हिसाब से प्राइस कैसे मूव करेगा वो देखना है। सबसे पहली कंडीशन मैंने क्या बताई कि यहां पे इक्वल टू 3.3%, मतलब हमारा जो एक्सपेक्टेशन है उतना ही यहां पे बढ़े, तब क्या होगा, तब यहां पे प्राइस में कोई भी मूवमेंट नहीं आएगा। मतलब bitcoin का प्राइस कहां पे मूव करता रहेगा, dollar twenty nine thousand, dollar twenty nine thousand five hundred के आसपास। एक चीज क्लियर हो गई। दूसरी चीज क्या हो सकती है, हमने यहां पे बात की इन्फ्लेशन ज्यादा आया है, ग्रेटर देन 3.3, मतलब अगर यह 3.4, 3.5, 3.6, 3.7, तब क्या होगा, तब यहां पे क्या होगा, प्राइस में इन्फ्लेशन ज्यादा मतलब प्राइस में डंप, प्राइस में डंप तो नेक्स्ट सपोर्ट कहां पे देखने मिल रहा है, मेरे स्क्रीन पे आप देख सकते हो, the next support is coming at around dollar twenty eight thousand राइट। तो डॉलर 28,300 के आसपास bitcoin का प्राइस देखने मिल सकता है। तीसरी चीज, क्योंकि डंप आएगा, इन्फ्लेशन ज्यादा, तीसरा point, if it is less than 3.3%, मतलब 3% आए, 3.1, 3.2, राइट, तब क्या होगा? पैसा बचेगा, इन्फ्लेशन कम है, पैसा बचेगा। क्या होगा? यहां पे प्राइस में एक पंप, पंप कहां तक देखने मिल सकता है? यहां पे आप देख सकते हो अराउंड 31,800 डॉलर्स, राइट। यहां पे लिख के दिखा देता हूं, डॉलर 31,800। लेकिन उससे पहले यहां पे ध्यान रखना है कि जो मेंटल रेजिस्टेंस बोलते हैं, mental resistance is coming at around dollar thirty thousand, right. तो इसके लिए यहाँ पे 500 डॉलर bitcoin को जंप करना पड़ेगा फ्रॉम द करंट प्राइस। अगर ये ब्रेक करता है 30,000 को, तभी यहाँ पे प्राइस में 31,800 देखने मिल सकता है। बिकॉज मेंटल एक रेजिस्टेंस भी एक चीज होती है, तो 30,000 एक राउंड फिगर आ गया, राइट, तो वहां पे भी एक रेजिस्टेंस देखने मिल सकता है। तो आई होप यहाँ पे तीनों जो कंडीशंस है आपको समझ में आई होंगी। अब आज शाम 6 बजे, राइट, 6 पी एम वापस लिख के दिखा देता हूं, सबसे पहली अपडेट मैं आपको प्रोवाइड करूंगा ऑन ट्विटर, राइट, एग्जैक्ट 6 बजेंगे आपके साथ शेयर कर दूंगा। ट्विटर, टेलीग्राम सारी लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां पे you have to stay alert, right, exact time पे यहाँ पे रिजल्ट मैं आपके साथ शेयर करूंगा। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा टेलीग्राम चैनल जो है Crypto King Keyur, यहाँ पे ऑलरेडी मैंने इसके बारे में news आपके साथ शेयर कर दी है कि देखिए bitcoin crypto स्टॉक्स में काफी ज्यादा मूवमेंट वॉलेटिलिटी देखने मिल सकती है। फर्स्ट अपडेट यहाँ पे प्रोवाइड की जाएगी, राइट, डेफिनेटली सब्सक्राइब कर सकते हो, लिंक्स आपको मिल जाएंगी। बाकी दोस्तों आई होप आज के वीडियो में जो भी चीजें मैंने यहाँ पे एक्सप्लेन करने की ट्राई की है आपको समझ में आई होंगी। अगर आज का वीडियो पसंद आया है डेफिनेटली वीडियो को एक लाइक कीजिए, मेरा मोटिवेशन बढ़ता है। शेयर कर दीजिए इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और सब्सक्राइब के बाजू में आपको बेल आइकन भी मिल जाता है, वो भी प्रेस कर दीजिए। चलिए दोस्तों इसी के साथ आज का वीडियो खत्म करते हैं, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Stay safe, stay healthy, thank you, जय हिंद।